आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो हमारा क्वेश्चन है in Rhizophora negatively geotropic roots are found which come above the ground for. तो इसमें हमें बताना है कि नेगेटिवली geotropic roots ग्राउंड से ऊपर क्यों आती हैं। Mechanical support, gaseous exchange, photosynthesis या फ्लोटिंग। तो जो हमारी नॉर्मल रूट्स होती हैं प्लांट की, वो नीचे की तरफ ग्रो करती हैं। नॉर्मल जो हमारी अंडरग्राउंड रूट्स होती हैं तो उन्हें हम बोलते हैं पॉजिटिवली geotropic रूट्स। तो हम ये बना के देख लेते हैं। तो नॉर्मल हमें ऐसी रूट्स देखने को मिलती हैं ज़्यादातर, तो इन्हें हम बोलते हैं पॉजिटिव geotropic रूट्स, मतलब with the gravity, along with the gravity. तो ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की तरफ होता है तो ये रूट्स भी नीचे की तरफ ग्रो होती हैं डाउनवर्ड्स, तो इन्हें हम बोलते हैं पॉजिटिवली geotropic. बट जो हमारा Rhizophora होता है वो स्वैम्पी डैम प्लेसेस पे प्रेजेंट होता है, तो इसलिए उसकी जो रूट्स होती हैं वो अपवर्ड्स ग्रो कर जाती हैं। हम देखते हैं कि वो सॉइल से बाहर आ जाती हैं और ऊपर की तरफ ग्रो करती हैं, ऊपर की तरफ, तो इसलिए उन्हें हम बोलते हैं नेगेटिवली geotropic रूट्स, मतलब against the gravity. Gravitational force नीचे की तरफ होता है पर वो अबव द ग्राउंड ग्रो करती है ऊपर की तरफ। तो ये हम इसका डायग्राम बना लेते हैं और इसमें ये होल्स भी प्रेजेंट होते हैं ब्रीदिंग के लिए, तो इसमें हम ब्रीदिंग रूट्स भी बोलते हैं और इन्हें हम बोलते हैं न्यूमैटोफोर्स और न्यूमैटोथोर्स जो इसमें होल्स प्रेजेंट होते हैं। तो Rhizophora में ये क्यों होती हैं? जिससे वो इजीली गैसियस एक्सचेंज कर सके और ब्रीथ कर सके। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा B, gaseous exchange. Mechanical support, तो इसके लिए जो हमारी प्रॉप रूट्स होती हैं बेनियन ट्री में वो सपोर्ट के लिए होती हैं, तो ये गलत हो गया। फोटोसिंथेसिस गलत है और फ्लोटिंग रूट्स जो हमारी एक्वेटिक प्लांट्स में देखने को मिलती हैं उन्हें हम बोलते हैं फ्लोटिंग रूट्स। तो इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है B, gaseous exchange. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।